Hi friends, मैं हूं dr musharraf husain और आज हम बात करने वाले हैं obesity या मोटापे के बारे में। motapa या obesity एक ऐसी बीमारी है जो बहुत कॉमन है और इसके साथ अपने बहुत सारे ख़तरे जुड़े हुए हैं, क्योंकि obesity एक बीमारी नहीं है बल्कि ये बीमारियों का सिंड्रोम है। मोटापे के जनरली दो टाइप होते हैं। एक होता है सेंट्रल obesity, जिसको हम android obesity के नाम से जानते हैं, इसको हम एप्पल शेप obesity भी कहते हैं। जनरली जब मिड बॉडी से यहाँ से ऊपर की तरफ जो obesity आती है तो इसको हम एप्पल शेप obesity कहते हैं और ये obesity ख़तरनाक मानी जाती है। दूसरी जो obesity है उसको पेरिफेरल obesity या genoid obesity कहते हैं, जिसको पियर शेप obesity के नाम पे जाना जाता है, जो यहाँ से नीचे की तरफ होती है, यानी कि ये पेल्विक एरिया और हिप्स वगैरह पे जो obesity आती है इसको हम पेरिफेरल obesity कहते हैं। तो ये दो मेन कैटेगरीज थी obesity की। दोस्तों बात करते हैं इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या है। तो दोस्तों इसके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हैं, अगर हम लिखना शुरू करें तो कई सारे पेज भर जाएंगे, बट यहाँ पे मैं आपको कुछ कॉमन जो इसके नुकसान होते हैं या जो कॉमन कॉम्प्लिकेशंस हैं मोटापे के या obesity के, मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। जिसमें सबसे पहला आता है, जो मोटे लोग हैं उनके अंदर कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है। जब कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है तो ब्लड के अंदर यानी कि ब्लड वेसल्स में भी, आर्टरीज में भी कोलेस्ट्रॉल के डिपॉजिट्स बढ़ते जाते हैं, जिसकी वजह से जो ब्लड आर्टरीज हैं वो नैरो हो जाती हैं और उसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। दोस्तों जब ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो उसकी वजह से कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ हो जाती है और कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ होने के बाद हार्ट अटैक का, ब्रेन स्ट्रोक का, हार्ट फेलियर का खतरा बढ़ जाता है। ये पहला कॉम्प्लिकेशन है मोटापे का। दूसरा दोस्तों, तो लीवर पे चिकनाई जमा होना शुरू हो जाती है। जब लीवर पे चिकनाई जमा होती है उसको हम फैटी लीवर डिजीज़ कहते हैं और अगर fatty liver disease stage two three की तरफ जाने लगता है तो सिरोसिस ऑफ लीवर हो जाता है और cirrhosis of liver liver failure की थर्ड स्टेज का कंडीशन है। तो ये भी एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ है जहाँ पे मरीज़ जान गंवा सकता है। उसके अलावा आपने देखा होगा जनरली लोग जब रात को खराटे लेते हैं, इसको हम स्लीप एपनिया या स्ट्राइडोर के नाम से जानते हैं। ये एक बीमारी है जो मोटापे की वजह से होती है। उसके अलावा जो एक सबसे ख़तरनाक बीमारी है डायबिटीज़ मेलाइटस, यानी कि डायबिटीज़ टाइप टू, शुगर की बीमारी मोटे लोगों में सबसे ज़्यादा होती है। मोटे लोग बहुत जल्दी शुगर की बीमारी को पकड़ लेते हैं और अगर ये दोनों एक साथ मिल जाते हैं, motapa और शुगर, तो ये लाइफ थ्रेटनिंग हो जाता है, क्योंकि शुगर अपने आप में एक सिंड्रोम है बीमारियों का। जैसे गॉल ब्लैडर स्टोन मोटे लोगों में ज़्यादा होती है, क्योंकि जो गॉल ब्लैडर स्टोन है वो जनरली कोलेस्ट्रॉल के बने होते हैं। दूसरा, मोटे लोगों में जो एब्डोमिनल हर्नियाज हैं वो हो जाते हैं। और तीसरा, मोटे लोगों में पेनक्रियाटाइटिस होने का ख़तरा ज़्यादा रहता है। पेनक्रियाटाइटिस भी एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ है। जो पेनक्रियाज है उस पर जब सूजन आ जाती है उसको हम पेनक्रियाटाइटिस कहते हैं। कुछ कैंसर्स भी डेवलप हो जाते हैं मोटे लोगों में, जैसे कोलोन का कैंसर है, रेक्टम का कैंसर है और मर्दों में जो है प्रोस्टेट का जो कैंसर है, ये कॉमन देखे गए हैं मोटे लोगों के अंदर। एक और बीमारी होती है मोटे लोगों में आर्थराइटिस यानी कि जोड़ों का दर्द, क्योंकि मोटे लोगों का वज़न बढ़ जाता है और जो जोड़ हैं यानी कि घुटने जो हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, और जब ज़्यादा असर पड़ता है तो वो घुटने कहीं ना कहीं कार्टिलेज उनका घिसने लगता है। इस कंडीशन को आर्थराइटिस कहते हैं, तो जोड़ों के दर्द की बीमारी हो जाती है। तो दोस्तों ये तो हमने बात की कि मोटापे के नुकसान क्या है, क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसका कारण क्या है, ऐसा होता क्यों है, क्यों मोटापा बढ़ रहा है आज के ज़माने में, क्यों बच्चों में भी मोटापा बढ़ रहा है। उसका सबसे बड़ा पहला कारण है जो खाने पीने की चीज़ों के एडवर्टाइजमेंट है, पिज़्ज़ा बर्गर, क्योंकि बच्चे उसी की तरफ लालायित होते हैं। वो पिज़्ज़ा बर्गर खाते हैं, वो पैक्ड फूड ज़्यादा खाते हैं, चॉकलेट्स बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो इतनी ज़्यादा कैलोरीज होती हैं वो बच्चे बर्न नहीं कर पाते। तो ये बड़ा कारण है बच्चों की obesity का। उसके अलावा बड़ों में भी जो हमारा लाइफ स्टाइल है, हम एक्सरसाइज नहीं करते, हम वॉक नहीं करते, हम साइकिलिंग नहीं करते, हम बॉडी को मेहनत नहीं कराने देते, तो आपकी जो कैलोरीज हैं वो बर्न नहीं होती, तो वो कैलोरीज इकट्ठी होने रहती हैं। तो डाइटरी हैबिट्स और आपका लाइफ स्टाइल, ये दोनों आपके दुश्मन हैं अगर आप इनको बैलेंस करके नहीं चलते हैं। जो जंक फूड हैं, बाहर के फूड हैं, ख़ास तौर से रिफाइंड ऑयल है, रिसाइकिल्ड ऑयल है, फैटी फूड है, ये सारे दुश्मन हैं आपके शरीर के और आपको मोटापा या दूसरी कार्डियक डिजीजेस या डायबिटीज़ जैसी बीमारियों में घेर लेते हैं। बहुत सारी दवाइयाँ भी हैं जो मोटापे का कारण बढ़ती हैं, उसमें स्टेरॉइड्स या कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स बहुत ज़्यादा कॉमन है, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स हैं, एंटी साइकोटिक ड्रग्स हैं, इनसे भी मोटापा बढ़ता है। एंटी डायबिटिक दवाइयाँ होती हैं, एंटी एपिलेप्टिक दवाइयाँ होती हैं, इन दवाइयों से भी मोटापा और ज़्यादा बढ़ने का डर हो जाता है। तो ये कुछ दवाइयाँ थी जिनके कारण मोटापा बढ़ता है। अब दोस्तों मैनेजमेंट की बात कर लेते हैं कि इसका ट्रीटमेंट क्या है, क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं। जी हाँ, ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं और आप घरेलू नुस्खों से भी मोटापे को कम कर सकते हैं। सिंपली आपको अपना लाइफस्टाइल चेंज करना है, डाइटरी हैबिट्स चेंज करनी है और जो कुछ दवाइयाँ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, मैं आपको कुछ हर्बल मेडिसिन यहाँ पे शेयर करना चाहूँगा। अगर आप इन दवाइयों को ये एक्सरसाइजेस के साथ और अपने डाइटरी हैबिट्स को कंट्रोल करने के साथ यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा मिलेगा। जिसमें एक दवाई होती है लक मकसूल यूनानी के अंदर, एक मुकिल दवाई होती है, अर्क ज़ीरा यूज़ किया जाता है, सफ़ूफ़ मुहज़्ज़िल यूज़ किया जाता है, लिपोटैब यूज़ किया जाता है लिपिड्स को कम करने के लिए, कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए। तो इन दवाइयों के बड़े अच्छे रिजल्ट्स हैं। तो आप लाइफ स्टाइल चेंज करके, आप डाइटरी हैबिट्स चेंज करके और इन दवाइयों को साथ शुरू करके अपने आप के मोटापे को कंट्रोल कर सकते हैं और आगे आने वाले ख़तरे को भी रोक सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपका मोटापा मॉर्बिड obesity में है, आप obesity क्लास थ्री और मॉर्बिड obesity कैटेगरी में आते हैं और इन सब करने के बाद भी आपका मोटापा कंट्रोल नहीं होता है, फिर आपके पास एक ऑप्शन बचता है सर्जिकल ट्रीटमेंट। सर्जिकल ट्रीटमेंट में स्लीव गैस्ट्रेक्टमी एक प्रोसीजर होता है जिसको बैरिएट्रिक सर्जरी के नाम से भी जाना जाता है। इसमें अच्छा खासा वेट रिड्यूस हो जाता है।
महीने डेढ़ महीने के अंदर ही, और उसके बाद मरीज़ अपनी नॉर्मल लाइफ जीने लगता है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको इस वीडियो से वो जानकारी मिली होगी जो आपकी ज़रूरत थी, और ख़ास तौर से उन भाई बहनों को जो मोटे हैं, कैसे अपने आप मोटापे को कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे आप हर्ब्स की तरफ आएँ, कैसे आप वेजिटेरियन फूड अगर खाते हैं और आप अपना डाइट कंट्रोल्स करते हैं, ग्रेन्स खाते हैं, तो इससे आप मोटापे को कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।